नमस्कार, कुईक इंडिया चैनल में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप इंस्टाग्राम पर किसी की भी अकाउंट को आप रिपोर्ट कर दिये हैं और आप उस रिपोर्ट को कैंसिल करना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए तो चलिए सुरू करते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फोन में इस्टाग्राम को ओपन करना है तो चलिए इस्टाग्राम को ओपन करते हैं open करने के बाद आपको नीचे में यहाँ पापको एक profile icon का option दिखेगा तो आपको यहाँ पर click करना है click करने के बाद उपर में आपको एक three line का option मिलेगा तो आपको यहाँ पर जाना है जाने के बाद यहाँ पापको एक settings and privacy का option मिलेगा तो आपको यहाँ पर click करना है क्लिक करने के बाद आपको उपर की और स्क्रॉल करना है स्क्रॉल करने के बाद आपको नीचे में एक help का option दिखेगा तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पापको एक support request का option मिल जाएगा अब आपको यहां से report को cancel करने के लिए आपको क्या करना है कि आपको यहां पर click करना है click करने के बाद यहां पर आपको एक reports का option दिखेगा अब Instagram पर आप जो भी किसी को report किये होंगे यहां पर उसका report दिख जाएगा तो simple आपको यहां पर click करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम एक परसन को यहाँ पर हम उसका अकाउंट रिपोर्ट किये थे तो यहाँ पर सो कर रहा है तो सिंपल आपको उस रिपोर्ट पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर उसका status बताएगा कि वो आप पर report हुआ की नहीं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम जिस account को report किये थे यहाँ पर report हो गया है, receive हो गया है और नीचे में आपको एक previous message का option दिखेगा तो आपको यहाँ पर click करना है उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो मेरा report है यहाँ पर submit हो गया है, सो भी बता रहा है लेकिन यहाँ पर आपको कहीं पर भी report cancel करने का option नहीं मिलता है अगर आपको डर है कि आप किसी के Instagram account को report कर दी हैं और उसका कोई भी गलती नहीं था और use request को आपको आपस लेना चाहते हैं तो यहाँ पर ऐसा यहाँ पर कुछ भी option नहीं दिया गया है जो कि आप cancel कर सके लेकिन यहाँ पर आपको बता देखिए अगर आप किसी के भी Instagram account को report करते हैं तो report करने के बाद उसके account पे कोई भी effect नहीं परता है अगर वह इंसान अपने Instagram के account पे कोई भी गलती नहीं किया रहता है उसका post पुरा सही रहता है उसका account एकदम original लहता है उसके बाद उसके account पे आप जितना भी report मार लें वहाँ पर अगर उसका account सही होगा Instagram के वह community guideline strike का वहाँ पर पालन करता होगा वह उसको लंगर नहीं करता होगा तो Instagram क्या करेगा कि आप जो भी report कीजिएगा उसका review करने के बाद वहाँ से उसको आपका जो request है automatic वहाँ से cancel हो जाएगा आपका report automatic cancel में चला जाएगा तो आपको पता चल गया होगा कि Instagram पर report cancel कैसे करते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को जरू सब्सक्राइब करें धन्यवाद